भाई zudio की न्यू कलेक्शन आ चुकी है, तो आओ चल के देखते हैं कि ये वर्थ it है भी या फिर बस zara की फेक कॉपी है। ये पूरे स्टोर में घंटों बिताने के बाद हमें 30-40% ही ऐसी चीजें मिली जो कि बढ़िया थी, जिसमें पहली है ये पर्पल कलर की हुडी। इसका शेड ऑब्वियसली हमारी अर्बन ईट्स की प्लम हुडी जितना अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छा है। इसके ऊपर प्रिंट नहीं है बल्कि ये एम्बॉस करके इस पे लेटर्स लिखे हुए हैं जो कि काफी कूल इफेक्ट दे रहा है। इसका मटेरियल ठीक ठाक एवरेज सा ही है, कुछ खास अच्छा फॉल तो नहीं करेगा ये। इसके साथ नीचे के लिए स्वेट पैंट्स भी दी हुई है जो कि सब मैच करके Co Ords Set बना लेंगी। उनका भी मटेरियल कुछ खास अच्छा नहीं है, सेम हुडी वाला मटेरियल ही है और ये दोनों अपने प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक ही है। हुडी मैं बोलूंगा वर्थ it नहीं है उतनी। नेक्स्ट Co Ords Set जो पड़ा हुआ है वो बेज कलर का है, उसका भी मटेरियल बिल्कुल सेम है, एवरेज सा ही मटेरियल है, लेकिन वो हुडी नहीं, वो एक स्वेट शर्ट है और उसके साथ नीचे की स्वेट पैंट्स भी है, लेकिन उन स्वेट पैंट्स में कार्गो पॉकेट्स के साथ साथ नीचे बहुत गंदी क्लोजिंग है जो कि मैं प्रेफर नहीं करता। और ऐसे ही Co Ords Sets में और कलर्स भी है जैसे कि ब्राउन और ब्लैक। एक बार मैं आपको ये पहन के भी दिखा देता हूँ ताकि पता चल जाए कि इसकी फिटिंग कैसी आती है। नेक्स्ट मुझे मिले कुछ बढ़िया से कार्गो शॉर्ट्स जिनका स्ट्रक्चर बहुत ही बढ़िया था, एकदम कूल H&M type की वाइब्स है इनकी, लेकिन इनका मटेरियल काफी पतला सा है तो उतने अच्छे से फॉल नहीं करेंगे मे बी सबके ऊपर, लेकिन हाँ इनकी पॉकेट्स वगैरह मस्त है। फिर हमें मिला एक स्ट्रीट स्टाइल के लिए ब्राउन कलर का बहुत बढ़िया Sweater जिसकी अगेन क्वालिटी उतनी क्रेजी नहीं थी बट प्राइस के हिसाब से ठीक ही है। इसके ऊपर का वॉफल नेट बहुत बढ़िया लग रहा था और इसमें और कलर्स भी थे। फिर हमें एक और व्हाइट कलर का भी Sweater मिला जो कि थोड़े से और पतले मटेरियल का था और ये भी काफी अच्छा लग रहा था। इसका भी प्राइस के हिसाब से ठीक ही था हिसाब। और ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमें zara में इसका बिल्कुल डिट्टो कॉपी एक Sweater मिला हुआ था जो कि इससे 5 गुना ज्यादा महंगा था। फिर हमें और भी अलग अलग टाइप के वहां पे स्वेटर्स मिले जो कि काफी प्यारी वाइब के थे। उनका मटेरियल दिखने में बहुत बढ़िया था लेकिन ऑब्वियसली पहनने में उतना क्रेजी नहीं होगा क्योंकि प्राइस बहुत सस्ता है। हमें यहाँ पे Shirts वगैरह भी काफी मिली जो कि आप विंटर्स में नीचे की तरफ लेयर कर पाओगे। ये भी बहुत सस्ते में मिल रही थी, अच्छा डिजाइन था लेकिन ऑब्वियसली क्वालिटी not good. फिर हमें मिला एक बहुत ही शानदार ओल्ड मनी स्टाइल का Sweater जिसकी क्वालिटी not bad थी स्पेशली प्राइस के हिसाब से उसके, और इसमें बहुत सुंदर स्ट्राइप्स बनी हुई हैं। और इसमें एक और Sweater है सेम टाइप का डिफरेंट कलर का। अब ऐसा ही हॉरिजॉन्टल स्ट्राइप्स वाला Sweater अगर आप zara पे देखोगे तो फिर तो भाई लुट जाओगे। माना कि क्वालिटी बहुत नेक्स्ट लेवल की होगी लेकिन उतनी क्वालिटी का करोगे क्या, पूरा बैंक बर्बाद हो जाए तो। इसका मटेरियल काफी पतला है तो ये ओल्ड मनी में शोल्डर पे रखने में भी बहुत सही लगेगा, जैसा कि मैं आपको पहन के भी दिखा रहा हूँ यहाँ पे। फिर हमने ढूंढने की कोशिश करी कोई बढ़िया सी ओल्ड मनी पैंट्स, हमें ये ऑलिव वाली मिली 1000 रुपए की, लेकिन इसकी क्वालिटी भी एवरेज थी और इसके ऊपर प्लीट्स भी नहीं थे, ये बेसिक चीनोज लग रही थी। अब ऐसी बेसिक चीनोज यहाँ पे और भी थी, ग्रे कलर वगैरह की भी थी, लेकिन ये ओल्ड मनी बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट हमें बहुत शानदार चीज मिली जो कि है फ्लीस जैकेट्स। भाई इनका मटेरियल काफी बढ़िया था। मुझे फ्लीस जैकेट्स इन जनरल पसंद नहीं है लेकिन zudio में बहुत सस्ते में फ्लीस जैकेट्स मिल रही है तो जिसको पसंद है वो डेफिनेटली zudio से ही लेना, क्योंकि फ्लीस जैकेट्स ऐसी चीज नहीं है जिसमें पसीने लग जाते हैं और बार बार उसको धोना पड़ता है। इसको आपको ज्यादा धोगे नहीं तो फिर ये लंबी चल जाएगी। और यहाँ पे अलग अलग बहुत प्यारे न्यूट्रल कलर्स में भी अवेलेबल है फ्लीस जैकेट, क्योंकि यही वाली अगर आप zara में लेने चले गए ना तो आपको 10,000 रुपए देने पड़ेंगे, 10 गुना ज्यादा। क्योंकि हमें मिली थी ये वाली zara में जो कि बहुत ज्यादा सुंदर थी, इसकी क्वालिटी बहुत शानदार थी, लेकिन इतने पैसे कौन देगा। फिर हमने zudio में थोड़े और स्वेट शर्ट Sweater वगैरह ढूंढने की कोशिश करी, हमें कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया पैटर्न्स के मिले, जैसे कि ये रिब्ड वाला है, इसका भी क्वालिटी के हिसाब से प्राइस बुरा नहीं है बिल्कुल भी। और इस बार zudio में मैंने देखा है कि कलर्स बहुत प्यारे प्यारे ओल्ड मनी टाइप के ही हैं। और फिर हमें मिला zudio में इस बार के कलेक्शन में आया हुआ बेस्ट Sweater, ये बहुत सुंदर लगेगा, इसके कलर्स बहुत ज्यादा सुंदर है और सिर्फ 800 रुपए में आपको ऐसी चीज मिल रही है। मतलब मैं तो कहूंगा अभी वीडियो पॉज करके भागो zudio और जल्दी से लेके आ जाओ, इससे पहले कि स्टॉक खत्म हो जाए इसका। इसका मटेरियल बहुत शानदार है, इसके कफ्स बहुत अच्छे हैं और ओवरऑल इसकी निटिंग बहुत अच्छी हुई हुई है और इस पे जो स्ट्राइप्स है वो बहुत प्रीमियम फील देती है। इसी में एक और कलर भी है ब्लैक वाले में, मेरे हिसाब से तो आप दोनों ही ले लो, वो लाइट कलर वाला तो जरूर ही ले लेना। ये zudio का बेस्ट पीस है फॉर श्योर। वैसे आप सर्दियों की छुट्टियों में अगर गोवा वगैरह जा रहे हो या कोई बीच वगैरह जा रहे हो छुट्टी के लिए, तो फिर ये क्रोशे Shirts आप पक्का से zudio से लेना, क्योंकि पहननी एक बार होती है तो खर्चा ज्यादा नहीं करना होता, तो क्वालिटी से फर्क नहीं पड़ता ज्यादा। यहाँ पे बहुत सस्ते में बहुत ज्यादा शानदार क्रोशे Shirts अवेलेबल है, तो ये स्मार्टेस्ट डिसीजन होगा। zudio पे हमें ये बेज कलर का एक और Sweater मिला जिसकी निटिंग बहुत ज्यादा रॉ जूट टाइप की थी, तो ये बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा था। और बहुत सस्ते में अलग अलग टाइप की आपको निटिंग भी मिल रही है जो कि बहुत ज्यादा मैटर करती है, स्पेशली ओल्ड मनी में। और आप यहाँ देख सकते हो कि ये कितनी अच्छे तरीके से फिट आ रहा है बॉडी में, मतलब बहुत रेयरली कोई स्वेटर्स इतने अच्छे फिट आते हैं, स्पेशली इसकी स्कूप नेक बहुत बढ़िया लग रही है। नेक्स्ट हमें मिला zudio पे ये हॉरिजॉन्टल पतली पतली स्ट्राइप्स वाला Sweater जिसकी काफी ज्यादा क्रिसमस वाली वाइब है, ये ओल्ड मनी में बहुत बढ़िया लगेगा। और फिर हमने डिस्कवर करी व्हाइट कलर की बैगी डेनिम्स जिनका मटेरियल पतला था और प्राइस कुछ ज्यादा ही कम था, 1000 रुपए में ऐसी चीज मिल रही थी तो थोड़ा सा सस्ता फील हो रहा था। इसके नीचे भी व्हाइट बॉटम्स था जो कि मैंने जनरली zudio पे कभी देखा नहीं है, क्योंकि हमने और पैंट्स की सर्च करी तो वहां पे हमें एक चारकोल कलर की एक ठीक ठाक सी कार्गोस तो दिखी, बट उनका भी मटेरियल बेकार था, तो हमने कहा छोड़ो भाई, बिल्कुल पजामा फील हो रहा था, चाहे सस्ती भी हो 1000 रुपए की भी हो तब भी बेकार ही लग रही थी। और उसके बाकी कलर्स का तो क्या ही बताऊं, छपरी एकदम। फिर हमने और स्वेटर्स एक्सप्लोर करे तो हमें बहुत बढ़िया क्वार्टर जिप स्वेटर्स मिल गए, मतलब सिर्फ 900 रुपीज में आपको ऐसी क्वालिटी मिल रही है क्वार्टर जिप स्वेटर्स की, बहुत बड़ी बात है। ये भी 100% zudio से ही लेना। और यही चीज zara पे लेने जाते हैं तो भाई किडनी विडनी बेचनी पड़ जाती, मतलब एक एक Sweater 4-4 5-5 हजार का बेच कैसे देते, शर्म कैसे नहीं आती इनको।
बाबा इधर जहर खाने का पैसा नहीं है, तू जा।
अब माना कि क्वालिटी बहुत ज्यादा बेटर थी, लेकिन फिर भी भाई पैसे भी तो बचाने हैं यार। नेक्स्ट हमें zudio में मिली एक बहुत ज्यादा शानदार वॉफल निट वाली शर्ट जो कि ओल्ड मनी स्टाइल में बहुत बढ़िया लगेगी। इसका मटेरियल बहुत प्रीमियम था, एकदम zara को टक्कर देने वाला। ऐसी Shirts की फॉल आपकी बॉडी पे बहुत बढ़िया आती है और 1000 रुपए में ऐसी शर्ट मिल जाना बहुत बड़ी बात होती है।
zara पे भी आप ऐसी शर्ट लेने जाओगे आपको 3 गुना प्राइस की मिलेगी, तो आप ये देख लो कि आप कितनी बार पहनने वाले हो, उस हिसाब से वर्थ it है तो zara वाली ले लो, क्योंकि क्वालिटी तो बेटर ही होगी। नेक्स्ट हमें zudio में मिले बहुत ही ज्यादा शानदार फ्लैनल्स। यार मतलब इतना प्यारा पैटर्न फ्लैनल के ऊपर, एकदम क्लासी वाला स्ट्रीट वाइब बहुत रेयरली मिलता है कहीं पे, और वो भी सिर्फ 1000 रुपए में इतनी शानदार फ्लैनल मिलना कोई मजाक नहीं है। इसका मटेरियल बहुत मोटा था भाई, मुझे नहीं पता वीडियो पे कैसे दिखाऊं, लेकिन इतना मोटा फ्लैनल का मटेरियल कम से कम 4-5 हजार की मिलती है हर जगह। तो ये भी एक मस्ट बाय है अगर आपको फ्लैनल्स पसंद है तो। इसमें एक और कलर भी अवेलेबल है, वो भी आप खरीद सकते हो। उस पर थोड़ी सी अलग टाइप की वाइब का डिजाइन है, तो वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग खरीदना, क्योंकि अगर आप zara की ये फ्लैनल्स देखो तो क्वालिटी वैसी की वैसी है, फील ऑब्वियसली थोड़ी सी बेटर है, लेकिन 4000 रुपए में इतनी महंगी फ्लैनल तो भाई मैं कभी ना लूं। बाकी zudio में हमें ये भी Sweater मिला जो कि लोगों ने बोला क्रीम कलर का है, लेकिन वो निकला है येलो कलर का, तो ये बिल्कुल मत लेना। और हमें zudio में कॉर्डरॉय मटेरियल वाली Shirts भी मिली जो कि विंटर्स में नीचे लेयर करने के लिए बहुत बढ़िया रहती है और अच्छी प्रीमियम फील देती है। और नेक्स्ट हमें zudio में मिली एक ब्लैक कलर की बॉम्बर जैकेट जो कि कुछ ज्यादा ही पतले मटेरियल की थी, लेकिन भाई 1000 रुपए की जैकेट से आप क्या ही एक्सपेक्ट करते हो। इसको पहन के भी देख लेते हैं कि बॉडी पे कैसी लग रही है। तो फिट तो सही आ रही है यार मेरे को, मीडियम साइज, बस मुझे लगता है कि ये थोड़ी सी लंबी है मेरे टेस्ट के लिए। और zara पे बॉम्बर जैकेट देखे तो 4000 की मिलती है, लेकिन उसका मटेरियल इवन दो पतला है उतना का उतना ही, लेकिन एटलीस्ट बहुत अच्छा फॉल करेगा आपके ऊपर और बहुत अच्छा लुक देगा। भाई zudio पे हमें एक बहुत शानदार व्हाइट शर्ट भी मिली जिसके ऊपर जेकार्ड निट है, यानी कि अलग अलग टाइप की निटिंग के पैटर्न्स आपको इस पे देखने को मिलेंगे। ये सिर्फ 800 रुपीज में आपको इस टाइप की शर्ट मिल रही है, बहुत बढ़िया बात है भाई। ये आप बीच वगैरह में भी पहन पाओगे और अंदर लेयर भी कर पाओगे। ऐसे ही 800 रुपए में और भी अच्छे अच्छे पैटर्न्स वाली Shirts है यहाँ पे, जैसे कि इस टाइप्स वाली। यार zudio पे शूज वगैरह भी मिलते हैं बहुत सस्ते सस्ते। अगर आप इस पे भी अलग से एक वीडियो चाहते हो उनका क्वालिटी टेस्ट करते हुए तो डेफिनेटली नीचे कॉमेंट करना। वैसे हमें यहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर भाई भी मिल गए जिन्होंने हमें बताया कि हर फ्राइडे को zudio में नया स्टॉक आता है, तो नेक्स्ट टाइम आप शॉपिंग करने जाओ तो फ्राइडे शाम या सैटरडे सुबह ही जाना। तो भाई zudio की कलेक्शन तो ठीक है, उसमें से मैं आपको सिर्फ एक ही चीज रिकमेंड करूंगा बाय करने के लिए, वो है वो Sweater वाली पोलो। बाकी स्वेटर्स भी आप खरीद सकते हो अगर आपको ओल्ड मनी स्टाइल करना है, लेकिन और कुछ भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। और ये याद रखो कि zudio से आपको क्वालिटी कभी भी अच्छी नहीं मिलेगी, एक धुलाई के बाद बर्बाद हो जाएगा कपड़ा, तो इसलिए बेस्ट है कि धो ही मत। Look your best, feel your best and be your best. Next में मिलते हैं।